गुड मॉर्निंग एवरीवन। जैसा कि आप सबको पता है मॉर्निंग सीरीज में अपन लोग मिला करते हैं और कुछ बातें किया करते हैं। तो आज इसी गुड मॉर्निंग सीरीज में जो आज का टॉपिक है ना, और बहुत बच्चे का ये टॉपिक भी है, बहुत बच्चे का भी ये प्रॉब्लम होता है ना, जो सर हम चीजों को कर तो रहे हैं सर, लेकिन मुझे कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है। ये जो कॉन्फिडेंस का मामला है ना, ये बहुत ही प्रॉब्लम है सर। तो देखो बेटा, कॉन्फिडेंस जो है ना वो एक दिन में तो आ नहीं जाएगा। आपको क्या लगता है कोई भी टॉपिक आप एक पढ़ लिए हो और इस टॉपिक का क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हो तो आप कॉन्फिडेंट होकर कर लो, ऐसा हो नहीं सकता है। आप जितना मेहनत करोगे इस पे, जितना टाइम स्पेंड करोगे इसके साथ ना, उतना ही कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता जाएगा। सिंपल सा एक एग्जांपल ले लो ना, मान लो एक कोई खिलाड़ी है, कोई खिलाड़ी है वो प्लेग्राउंड में जाता है, तो आपको क्या लगता है वो डायरेक्ट प्लेग्राउंड में ही जाके खेल रहा है? नहीं बेटा, ऐसा नहीं होता है। ऐसा सोचना भी मत, ये भी सोचना भी मतलब बहुत, मतलब क्या बोलते हैं, अजीब सा ही बात है। क्योंकि प्लेग्राउंड में जाने से पहले बैक एंड पे बहुत सारा प्रैक्टिस होता है, lots of practice. Similar way में आपको भी करना पड़ेगा। अगर आपको एग्जाम में जाना है तो एग्जाम में क्या करना है सर, क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले आपको बैक एंड पे लॉट्स ऑफ प्रैक्टिस करना पड़ेगा। और जब प्रैक्टिस करोगे ना, एक ही टॉपिक का मल्टीपल क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे, तो पहली बार में आपको थोड़ा डर लगेगा, सर अगर ये फॉर्मूला लगाएंगे तो आंसर आएगा कि नहीं। दूसरे बार में थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आएगा, हाँ सर आ जाएगा। थोड़ा थोड़ा जब आप पहली बार लगाओगे तो वहां से थोड़ा सा कॉन्फिडेंस गेन करोगे, थोड़ा चीजें याद रहेगा आपको, तो कॉन्फिडेंस आएगा दूसरी बार में। और जब तीसरी बार चौथी बार लगाओगे ना, तो आपको लगेगा नहीं सर बिल्कुल ये क्वेश्चन है तो यही फॉर्मूला लगेगा सर, हंड्रेड परसेंट श्योर है जो यही लगेगा, इसी के रास्ते जाएंगे, इसी के थ्रू जाएंगे तो हम आंसर तक रीच कर जाएंगे। और जब चार ऑप्शन दिखता रहता है ना, तो आपको ऑप्शन सिलेक्शन करने में और भी चीजें आसान होती है। तो ध्यान दे, ध्यान दीजिएगा आप, कोई भी टॉपिक हो, चाहे किसी भी सब्जेक्ट को हो, अगर आपको उसके क्वेश्चन बनने में प्रॉब्लम हो रहा है तो क्वेश्चन बनने का प्रॉब्लम होने में तीन ही पैरामीटर है बेटा, तीन ही पैरामीटर है। क्या सर? या तो उस क्वेश्चन को आप समझ नहीं पा रहे हो, ध्यान से सुनिएगा मेरी बातों को, या तो उस क्वेश्चन को समझ नहीं पा रहे हो। दूसरी बात क्या, जो उसमें कॉन्सेप्ट अप्लाई होगा उसके बारे में आप आइडिया नहीं रखते हो, या कुछ चीजें लैक कर रहे हो, आपको पता नहीं है सर उसमें जो फॉर्मूला लगेगा उसके बारे में सही से आइडिया नहीं है। तीसरा क्या, उस क्वेश्चन में अगर कुछ न्यूमेरिकल डाटा है, कुछ कैलकुलेशन है, उसको आप सही से परफॉर्म नहीं कर पा रहे हो। इसके सिवा कोई रीजन हो ही नहीं सकता है किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व नहीं करने का। अगर ये तीनों चीज पता है ना, तो बिल्कुल आप किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, किसी भी सब्जेक्ट का। तो आप देखिएगा जब क्वेश्चन देता है ना आपको, एग्जाम में देता है या आप पढ़ते हो, तो क्वेश्चन को पहले रीड किया करो सही से। क्वेश्चन रीड करना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट है आपका। क्वेश्चन समझोगे, क्वेश्चन को पढ़ोगे, तभी तो आंसर तक रीच करोगे बेटा। तो पहले क्वेश्चन को समझिए अच्छे से, एक बार क्वेश्चन समझ में आ गया ना, 50% काम हो गया है आपका। अब क्या करना है, क्वेश्चन जब समझ में आ जाएगा, अगर ये टॉपिक आप पढ़े हो तो माइंड में उससे रिलेटेड कॉन्सेप्ट भी रिकॉल होगा आपको। अगर नहीं हो रहा है पहली बार में तो आपको उसको अपने नोटबुक से रिवाइज करना है, रिवाइज करके उस कॉन्सेप्ट को वहां से ट्रेस करना है सर। इसके बाद उसको नोट डाउन करना है, प्रैक्टिस करना है, तब जाके फिर उसको अप्लाई करते रहना है, जिससे कि चीजें धीरे धीरे इको फ्रेंडली हो जाए। जितना टाइम तक तुम कॉन्सेप्ट के साथ रहोगे, जैसे दोस्ती करते हो तो क्या होता है, दोस्त के साथ जितना टाइम स्पेंड करते हैं सर उतना ज्यादा इंफॉर्मेशन गैदर कर पाते हैं। सिमिलर बात है, कॉन्सेप्ट के साथ, सब्जेक्ट के साथ जितना टाइम स्पेंड करोगे आप उतना ही इंफॉर्मेशन गैदर करोगे उसके बारे में, अदरवाइज वही बात हो जाएगी सर सब्जेक्ट को देखे भी कुछ पता भी नहीं चला, बस नाम के नाम मात्र के लिए सब्जेक्ट पढ़े हैं सर, कुछ आता जाता है नहीं, थोड़ा बहुत पता है। जैसे क्या होता है, दोस्त से मान लो इंस्टेंटली मिले, एक दिन दो दिन मिले, एक दो दिन में तुम क्या ही पता कर लोगे यार, एक दो दिन में क्या पता कर लोगे ये तुम ही बताओ, या तुम्हारे बारे में ही तुम्हारा दोस्त क्या पता कर लेगा, पॉसिबल ही नहीं है यार, कुछ नहीं पता कर पाओगे, कुछ नहीं पता कर पाओगे। बस जो चीजें तुम्हें दिखने वाला होगा ना सामने से, वो दिखेगा, खत्म, बाकी कुछ नहीं पता चलेगा तुम्हारा दोस्त कैसा है या तुम कैसे हो दोस्त के लिए सुटेबल हो कि नहीं। तो इसके लिए आपको टाइम स्पेंड करना पड़ता है और आप लोग अच्छी तरह समझते हो, जो टाइम स्पेंड करेंगे सर तभी जाके चीजें वहां से गेन हो पाएगा। सिमिलर कॉन्सेप्ट आपको बुक के साथ भी है, सिमिलर कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट के साथ भी है। जितना टाइम आप कॉन्सेप्ट के साथ बिताओगे, जितना आप प्रैक्टिस करोगे, उतना ही ज्यादा सीखने को मिलेगा और उतना ही ज्यादा बेटा कॉन्फिडेंस आएगा। कोई भी इंसान को ऐसा नहीं, जैसे मैं पढ़ा रहा हूं तो मुझे पहले बार में बिल्कुल कॉन्फिडेंस नहीं आएगा, एक बार पढ़ाऊंगा, दो बार पढ़ाऊंगा, तीन बार पढ़ाऊंगा, अलग कॉन्फिडेंस आएगा सर। तो ये क्वेश्चन प्रैक्टिस के टाइम में भी आएगा। आप भी जब पहली बार सॉल्व करोगे डरोगे अंदर से, लगाएंगे गलत हो जाएगा, स्पेशली जब नेगेटिव मार्किंग होती है ना तो और डर लगता है। दूसरी बार प्रैक्टिस करोगे थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आएगा, तीसरी बार, चौथी बार, पांचवी बार करोगे नेक्स्ट लेवल का कॉन्फिडेंस, फिर तो सब दीजिए ना आप क्वेश्चन, मैं फोड़ दूंगा सर इसे। ऐसे ही करते रहना है और लगे रहना है आपको। पहली बार ही उस क्वेश्चन को देख करके, उस कॉन्सेप्ट को देख के डर मत जाना है, आगे का चीजें हैम्पर नहीं करना है, लगे रहिए, कैरी ऑन। जब लगे रहोगे ना बेटा डेफिनेटली चीजें होगी, चीजें बदलेगी। कभी कभी लगेगा सर थोड़ा एफर्ट ज्यादा लग रहा है, तो एफर्ट आपको ज्यादा लगाना है क्योंकि मुझे चाहिए आउटपुट सर, जब आउटपुट चाहिए तो मैं एफर्ट लगाऊंगा और बिल्कुल सर चीजों को करेक्ट करूंगा। ओके, तब तक पढ़ते रहिए आप लोग, मिलते हैं किसी नेक्स्ट सेशन में। Have a nice day, thank you, thank you so much.